तो हम मेष लगन के विभिन्न भावों में मंगल और शुक्र की युति के बारे में बात कर रहे थे। इस वीडियो में देखेंगे सिक्स्थ हाउस में अगर आपकी कुंडली में मंगल और शुक्र की युति बने तो इस युति का कैसा प्रभाव आप मेष लगन वालों के लिए रहेगा। यहाँ सिक्स्थ हाउस में कन्या राशि में इन दोनों की जब भी युति बनती है तो आपको बहुत ज़्यादा सतर्क होने की आवश्यकता है। यहाँ मंगल आपके लग्नेश और आपके आठवें भाव के स्वामी होकर स्थित होंगे, इसलिए यहाँ आप शुक्र से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा संघर्ष करते हुए नजर आ सकते हैं, या बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए या इवन लड़ाई झगड़ा करते हुए नज़र आ सकते हैं। यहाँ पे अब आपका जो मेंटल पीस है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब रहेगा। आपको अपने जीवन साथी के साथ भी और इवन अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी काफ़ी ज़्यादा विवादों का सामना करना पड़ सकता है। ये मुख्य रूप से जो आपका झगड़ा होगा वो हो सकता है कि प्रॉपर्टी को लेकर हो, धन को लेकर हो, और कुछ हद तक हम ये भी मान सकते हैं कि यहाँ पर मंगल जो है, मंगल शुक्र के साथ होने की वजह से आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी कहीं ना कहीं, या बहुत ज़्यादा स्ट्रगल भी करना पड़ेगा अपने भौतिक सुख को पाने के लिए। ये स्थिति ज़्यादातर आपसे आपके वर्क प्लेस पे भी विवाद करवाएगी। तो आपके वर्क प्लेस पे अगर स्त्रियों के साथ आप काम करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा अवेयरनेस रखने की ज़रूरत है आपको। इसके साथ साथ ये कंजक्शन में आप मुख्य रूप से कोई बहुत बड़ा खर्चा करेंगे, या तो आप अपने घर परिवार के लिए, अपने जीवन साथी के लिए, और उसके बावजूद भी आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा फैमिली से या जीवन साथी से। और मैरिज के बाद आपके बहुत हद तक ये चांसेज है कि जीवन साथी से आपको नुकसान का सामना करना पड़े या बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े का उनके साथ आपको सामना करना पड़े। ये कंजक्शन के होते हुए जब भी आप कोई भी बिजनेस करें तो बिजनेस के लिए अगर आप लोन लेने जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा सावधानी बरतें, वरना आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। तो मंगल और शुक्र की ये जो प्लेसमेंट है आपको बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली हो सकती है और ऐसे में आपको जीवन में ज़्यादा संघर्ष और ज़्यादा मेहनत की आवश्यकता पड़ेगी। अब यहाँ मंगल कितना ज़्यादा क्लोज है शुक्र के, ये आपको देखना है। मंगल यहाँ जितना ज़्यादा शुक्र के क्लोज होगा उतना ही ज़्यादा ये आप में ज़्यादा से ज़्यादा धन और लग्जरी पाने की इच्छा को डेवलप करेगा और आपके जीवन में आपको ज़्यादातर जो समस्याएं हैं वो स्त्रियों से हो सकती हैं। शुक्र आपके चार्ट में दूसरे और सातवें भाव के स्वामी बनते हैं। दूसरे और सातवें भाव के स्वामी होने की वजह से ज़्यादातर केस में इस बात की संभावना है कि आप कोई लोन वगैरह लेंगे, अगर आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं या फैमिली में भी कोई ऐसा अर्जेंट काम आ गया तो आप जल्दी से लोन ले लेंगे। लेकिन मंगल यहाँ पर अब आपको देखना पड़ेगा, मंगल अगर यहाँ वक्री है या अस्त है तो मंगल आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा फिर भी। तो ऐसे में बहुत ज़्यादा आपके लिए आसान राह नहीं होने वाली है जीवन में अगर आप भौतिक सुख पाना चाहते हैं या लग्जरी प्राप्त करना चाहते हैं। ये कंजक्शन ऐसा है जो आपको अक्सर बहुत ज़्यादा तनाव में लाएगा, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में लाएगा, एंग्जाइटी में लाएगा और आपको बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य से संबंधित जो समस्याएं हैं उनका भी ध्यान रखना ही पड़ेगा।
ये कंजक्शन के होते हुए अपने खुद के परिवार से आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत पड़ेगी। परिवार वालों से आपके बहुत ज़्यादा मतभेद हो सकते हैं या प्रॉपर्टी या धन को लेकर कोई भी विवाद हो सकता है। मंगल आपके चार्ट में आठवें भाव के भी स्वामी बनते हैं। आठवें भाव के स्वामी होने की वजह से इस भाव से ज़रूर आप थोड़े बहुत गेन एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या फिर आपके मैरिज को लेके, आपके रिलेशनशिप को लेके भी आएगी, क्योंकि शुक्र आपके सातवें भाव के स्वामी, सातवें भाव के स्वामी होकर जब शुक्र ऐसे में मंगल के साथ अगर स्थित हैं तो हमेशा भले ही आप कितना भी अच्छा मैरिज कर लें और इवन आप अगर लव मैरिज भी कर लें तो आपके डिस्प्यूट होने के चांसेस हमेशा बने ही रहेंगे। तो यहाँ पे मंगल सिक्स्थ हाउस में आने से एकदम आपको बहुत ज़्यादा झगड़ालू बना देता है, बहुत ज़्यादा मेहनती बना देता है और बहुत ज़्यादा क्रूर भी बना देता है। शुक्र का यहाँ साथ आना ये दिखाता है कि जीवन साथी और आपके मध्य कभी भी फ्रेंडली संबंध नहीं रहेंगे, किसी न किसी बात को लेकर हमेशा डिस्प्यूट चलता रहेगा, कोई ना कोई विवाद चलता रहेगा। इसके अलावा आपको कहीं ना कहीं अपनी फैमिली से भी बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। फैमिली मेम्बर्स के साथ किसी भी प्रकार का विवाद चल रहा हो, कोई लीगल मैटर चल रहा हो, तो वहाँ पर आपको जल्दी से जल्दी निपटा लेना चाहिए। अब यहाँ हम इन दोनों की दृष्टियों के बारे में बात करेंगे। तो मंगल का दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर पड़ेगा। भाग्य स्थान में जो राशि है धनु राशि है, यहाँ मंगल आपको सपोर्ट करेंगे। आपको विदेश यात्रा में या अपनी उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाने में मंगल सपोर्ट कर सकते हैं। आपको पिता से भी बेहद सपोर्ट मिलेगा और अपने गुरुजनों से आपको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। लेकिन सिक्स्थ हाउस का मंगल है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा आपको आक्रामक बनाएगा और इस आक्रामकता की वजह से आपको काफ़ी नुकसान भी झेलना पड़ सकता है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ सकती है। मंगल की दृष्टि फिर आपके 12वें भाव पर रहेगी, जहाँ शुक्र की भी दृष्टि रहेगी। ऐसे में ये ज़्यादा से ज़्यादा भोग विलास और लग्जरी की तरफ आपको लेकर जा सकता है, जिसके लिए आपको पैसे बहुत ज़्यादा स्पेंड करने पड़ेंगे। ये मैरिड लाइफ के लिए भी उतनी अच्छी स्थिति नहीं है। मैरिड लाइफ में अक्सर आपको जीवन साथी के साथ तनाव और विवाद देखने को मिल सकते हैं, जिससे आपको आर्थिक रूप से भी नुकसान होगा और आपका रिलेशनशिप किसी ना किसी और से भी बन सकता है। स्त्रियों के चार्ट में अगर ये स्थिति बने तो स्त्रियां बहुत ही ज़्यादा पैसा खर्च करने वाली होंगी और वो अपनी लाइफ में हमेशा धन कमाने के लिए भी और खर्च करने के लिए भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहेंगे। यहाँ पे उसके बाद जो मंगल का दृष्टि रहेगा वो आपके लगन पे रहेगा। लगन पर मंगल दृष्टि डाल रहे तो आपको बहुत ज़्यादा आक्रामक बनाते हैं, क्रूर बनाते हैं और हर प्रकार की समस्या, चाहे वो धन से संबंधित हो या कोई भी अन्य समस्या हो, उसको झेलने के लिए मंगल आपको रेडी करते हैं। ऐसी कंडीशन में कहीं ना कहीं आपको थोड़ी परेशानी ज़रूर आएगी, लेकिन हर किसी के साथ जब भी आप व्यवहार कर रहे हैं आपको थोड़ा शांत रहना चाहिए और अपनी आक्रामकता का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। शुक्र के बारे में बात करें तो शुक्र दूसरे भाव के स्वामी और सातवें भाव के स्वामी, इसलिए आपको इन दोनों भावों से संबंधित काम करते हुए किसी भी प्रकार का विवाद हो, किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, अगर इस कंजक्शन को चंद्रमा का प्रभाव मिल रहा है या कहीं ना कहीं सूर्य का प्रभाव मिल रहा है, बृहस्पति का प्रभाव मिल रहा है, तो बहुत ही डिफरेंट रिजल्ट यहाँ हो सकते हैं। राहु और केतु का प्रभाव पड़ने पर भी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली डिफरेंट रिजल्ट हो सकते हैं। तो ये सब आपको समझना है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपके जो सिक्स्थ लॉर्ड हैं, यानी इन दोनों के डिस्पोजिटर, उनकी प्लेसमेंट आपके चार्ट में कैसी है, उनकी प्लेसमेंट भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मैटर करने वाली है।